आज मैं आपको बताऊंगा इसके नवर गाड़ी में कैसे अटेज के जाता है तो फ्रेंट सबसे बेल है यह OBT केवल है OBT केवल को हम गाड़ी से अटेज करेंगे और इस केवल को इस टाइब की यह केवल है और इसको हम ऐसे सीधा पकड़ करें और कहीं भी किसी भी गाड़ी में यह कभी यहां होती है किसी गाड़ी में किसी में यहां किसी में यहां वो यहीं पर इसका एड़ाप्टर होता है और एड़ाप्टर को बड़ी आसानी से हम लगा सकते ही यह फिक्स तरीके से एड़ाप्टर लग चुका है जब एड़ाप्टर कनेप्ट हो जाएगा तो एक बीप का साउंड भी आएगा अब बीप का साउंड इसलिए आएगा भी पासमें भी का साउंड आएगा ताकर इसकेनर कनेट हो गया और यहाँ पर जो आप में देख रहे ओ वीकल छपा हुआ रहा है यह पहचाने के इसकेनर कनेट हो चुका है हम इसे ओन करेंगे गाड़ी का समय उन करेंगे इनिसन और करने के बाद तो दोस्तों सबसबसरे हम बीडबलु इसमें सर्च करेंगे सर्च करना है तो आप यहां से सर्च का उप्सन है वॉक्स्वेगन डाल सकती हो यह वॉक्स भेंगन आ गया वक्स में पर मैं किलीक करूँँगा और किलीक करनेक निकनेative oh, कि अब ऑ और किलीक करनेने ओटोमेटिक सिलेक्सन आ गया ऐखुरमेटिक करता हूँ यह मैंने किलीक कर दिया तो यह यह ऑटोमेटिक बिन नम्मर ले लेगा जैसे यहां से रीड करूँगा तो लो यह गया गया है डोस्तों यह गाड़ी का आ गया है निए यह यहां से कि वुलूप मैंने किलिक हुआ यह वन पॉन्पउमट्थ Tyler है जू इन्गे कि और में यह गाड़ी की इंफोमेसिन और मैं यहां से करता हूं जाओं जाओं किया तो मैं Studio ah डियाग्नोसिस में जाऊँगा उसके बाद मैं कंट्रोल इसने जिस चीज को भी मैं स्कैन करना चाहता हूं ट्रांस्मींसन है प्रेक है इस्टेरिंग है एर कंडिशन है कुछ भी है अम मेरे को इंजन करना है तो मैंने इंजन में कर लिया में कि और मैं यह गाडी की इंफ्रूमिशन है और यहां से करता हूं को करने के बाद होट फंक्शन में जाऊंगा को तो मैं सोरी तो इसमें मैं डियाग्नोसिस में जांगा उसके बाद में जिस दो इन चेज को तो मैंने इंजन में कर लिया, यह खुल गया है, इसमें EC information है, ट्रबल कोड है, लाइब डेटा है, एक्रिफ टेस है, और बेसिक बहुत सारी option है, तो अब मैं डियागनोजिक कर रहा हूं, तो इसमें ट्रबल कोड देखूंगा, तो दोस्तों, इसमें आप देखे रहे हो, 17-523 जो कोड आया है, ओटो सेंसर का है, यह, पोटो सेंसर, हीट, कैटिलिक कर्वेटर, बेंक सेंसर, लोग सोट सर्किट, टू ग्राउंड, दोस्तों, हम इसको एरेज करेंगे, तो यहाँ डिटी से से कर सकते हैं, के लिए डिटी से, हमने एरेज करा, एगिनेशन ओन, एंड इंजन ओफ, यह कंडिशन बता रहा है, तो एगिनेशन हमारा ओन है, और इंजन ओफ है, हम यस कर देंगे, नो फाल्ड कोड डिलिटी, दोस्तों, सक्सेस्पिज हो गया है, और आपका कोड जीरो हो गया है, फिर से जाएंगे, दोबारा चेक कर सकते हैं, ड्रबल कोड में जाओ, नो फाल्ड आ गया, और फिर हम गाड़ी स्टार्ट करंगे, तो देखो, दोस्तों, गाड़ी की लाइट चलीगी है, गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, अगर इसी से हम लाइब डेटा चेक कर सकते हैं, लाइब डेटा में जाकर के हम किसी भी चीज़ को चेक कर सकते हैं, वेब सेंसर काम कर रहा है नहीं कर रहा, ओटो सेंसर काम कर रहा है नहीं कर रहा, सारी चीज़ चेक कर सकते हैं, कि यह देखिए आर्प्ययम चेक कर सकते हैं advent40 यार्टसवारे यह हैं टेमप्रिपिरइचर चेक कर सकते हैं ऐसी हर फर गाड़ी में अलग-अलब में आघ सरीके से लाउट लेटा फुल खुल सकता है गाल पैब और हम दोबारा भी अक्र कर सकते हैं तो ट्रेवल कोड दोबारा चेक कर सकते ही So Доस्तों आपने देखा होगा कि यह दोबारा आए गा है जबकि मैं इसको डिलीट कर चुका हूँ सब्सुप फिर भी आ चुका है। तो दोस्तो मैं बताना चाहता हूँ आपको के ये दो वारा जो कोड आया है किसी अरी जो कोड आया है किसलिए आया है किस गारी का जो कैटीलिक अर्विट हो हमने लॉक chopamel वह कारण को हमने तोड दिया है और फोड़ने के बाद यह light और यह code इसमें permanent बन चुका है यह अब delete नहीं होगा तो कि catalis converter अब नहीं रहा है इसलिए दोस्तों आप आपको कभी भी ऐसा लगे कि यह light चून ही जा रही है तो आप कभी भी अपने catalis converter को आप चेक कर सकते हो अगर उसमें catalis converter के अंदर platinum जो मिट्टी होती है अगर वो नहीं है तो आपका code कभी भी नहीं जाएगा तो दोस्तों आज की वीडियो में श्रीप इतना ही और जल्दी आँगा नेक्स्ट वीडियो को लेकर करें मैं ठीक है